हेलो फ्रेंड कासे आप पीड़ा अच्छ लगात वीडों कर लाइक और चैनल कर सबस्क्राइब जरूर करें आज के वीडियो में अधिशक बच्चन की फिलिम आई वान्टू टॉटॉक के छटे दिन की कलेक्शन के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अधिशक खेचने में नाकामियाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बात weekend तर भी film की कमाई में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विग्देश में तो यह film फिकित खिरकी पर collection नहीं कमा पाई film को release बेढ़ शे दिन हो चुकगे और इस film ने दो करोड की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में भात करते है I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 55 लाग रुपे की कमाई की थी, तीसरे दिन इस film में 56 लाग रुपे की कमाई की थी, वही चवते दिन इस film में 17 लाग रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाग रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk रिलिफ हुए 6 दिन हो गए है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आक्रे आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के 6 दिन ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के 6 दिन की कुल कमाई एक करोड बासी लाक रुपे हो गए है 40 करोड के बजट में बनी I want to talk बॉक्स अफिस पर फ्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडस्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बात अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकल रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज्यादा दशक मिलने की उमीद है और इसे ज्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अधिशक बच्चन की film I Want To Talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अधिशक बच्चन की latest release film I Want To Talk बॉक्स अफिस पर पूरी तरस से टीटी वी नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामियाद लग रही है I Want To Talk का बॉक्स अफिस पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend पर इस film की कमाई में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विग्देश में तो यग film की खिर्की पर collection नहीं कमा पाई film को release है अब 6 दिन हो चुके है और इस film दो करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में बात करते है I want to talk release के पहले दिन 25 लाग रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 55 लाग रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इक film में 53 लाग रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाग रुपे की कमाई की और पाच्वे दिन इस फिलिम में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk रिलिफ के 6 दिन हो गए है याने पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के 6 दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के 6 दिन की कुल कमाई एक करोड़ 20 लाक रुपे हो गए है 40 करोड़ के बजट में बनी I want to talk बॉक्स ओफिस पर फ्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स ओफिस पर ख़ड़ा प्रदेशन के बाउज़िट इंड़स्टी के इंसाइट सुट्रों को उमीद है कि यह फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकल रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी तस से टीक्ती हुई नजर आ रही है कीटिक्स से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामियाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बात weekend पर भी film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विद्धस में तो यह film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई film को release है अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में बात करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film ने 25 लाक रुपे की कमाई की थी गवी चplete दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है गवी अब I want to talk release यह छीते दिन हो गये है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आक्रे आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिन ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड बासी लाक रुपे हो गए है चालिस करोड के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडस्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाटफर्म पर आने के बाद अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकर रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद streaming को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो के लाइक और चानल के subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी तरस से पीटी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में दशक खेचने में नाकामियाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend पर भी इस film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विद्धस में तो यह film की खिर्की पर collection नहीं कमा पाई film को release अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में भाद करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 55 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 57 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk release वे 6 दिन हो गये है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड़ बासी लाक रुपे हो गए है 40 करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडेस्टी के इंसाइट सुट्रों को उमीद है कि यह फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकर रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज्यादा दशक मिलने की उमीद है और इसे ज्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I Want To Talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I Want To Talk बॉक्स अफिस पर पूरी दस से टीक्ती हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामियाद लग रही है I Want To Talk का बॉक्स अफिस पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend पर दी इस film की कमाएं में कोई दाफा नहीं हुआ फिर विग्देश में तो यह film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई film को release है अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में बात करते हैं I Want To Talk release के पहले दिन 25 लाग रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 55 लाग रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 55 लाग रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाग रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाग रुपे की कमाई रही है वही अब I Want To Talk release हुए छटे दिन हो गए है याने पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छक्ते दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छक्ते दिन की कुल कमाई एक करोड़ बासी लाक रुपे हो गए है 40 करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर फ्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रदेशन के बाउज़िट इंडस्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि यह फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिज़ करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिटल रिलिज़् ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I Want To Talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I Want To Talk बॉक्स अफिस पर पूरी तरस से टीटी वी नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामियाद लग रही है I Want To Talk का बॉक्स अफिस पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब होई थी और इसके बाद weekend तर दी इस film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विग्देश में तो यह film की खिरकी पर कलेक्शन नहीं कमा पाई इस film को रिलिस अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोड की भी कमाई नहीं कर पाई है इस film के अब तक के कलेक्शन के बारे में बात करते हैं आई वन्टो टाक रिलिस के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 23 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाच्वे दिन इस फिरिम में 20 लाग रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk रिलिफ के छटे दिन हो गए है याने पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आक्रे आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाग रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कूल कमाई एक करोड बासी लाग रुपे हो गए है 40 करोड के बजट में बनी I want to talk बॉक्स अफिस पर फ्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडेस्टी के इंसाइट सुट्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकर रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद streaming को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशेक बच्चन की film I want to talk के चटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशेक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी तरस से टीटी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सीनेमा घर में दशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend पर इस film की कमाई में कोई जासा नहीं हुआ फिर विद्धेस में तो योग film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई film को release हुए अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोड की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में भात करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 27 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस फिलिम में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाच्वे दिन इस फिलिम में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I Want To Talk रिलिफ हुए 6 दिन हो गए है याने पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I Want To Talk में रिलिफ के 6 दिन इन पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I Want To Talk के 6 दिन की कुल कमाई 1 करोड 22 लाक रुपे हो गए है 40 करोड के बजट में बनी I Want To Talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रोडेशन के बाउज़िट इंडस्टी के इंसाइट सुट्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिव करने और ज्यादा प्रोमोशन न करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिटर रिलिव ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी तर्स से टेक्टी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बात weekend पर भी इस film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विद्धस में तो यह film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई इस film को release अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है इस film के अब तक के collection के बारे में बात करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk release वे 6 दिन हो गये है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड़ बासी लाक रुपे हो गए है चालिस करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही चुलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडस्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि यह चुलिम स्टीमिंग प्लाटफॉर्म पर आने के बात अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिज करने और ज्यादा प्रोमोशन न करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकर रिलिज ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो के लाइक और चानल के subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I Want To Talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I Want To Talk बॉक्स अफिस पर पूरी तरस से टीटी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रहशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I Want To Talk का बॉक्स अफिस पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend तर दी इस film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विद्देश में तो यह film की खिर्की पर collection नहीं कमा पाई फिल्म को release में अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोड की भी कमाई नहीं कर पाई है फिल्म के अब तक के collection के बारे में भाद करते हैं I Want To Talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I Want To Talk release में 6 दिन हो गये है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड़ बासी लाक रुपे हो गए है 40 करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडस्टी के इंसाइट सुट्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाटफॉर्म पर आने के बात अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकल रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज्यादा दशक मिलने की उमीद है और इसे ज्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I Want To Talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I Want To Talk बॉक्स अफिस पर पूरी तस से टीक्ती हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामियाद लग रही है I Want To Talk का बॉक्स अफिस पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend पर दिस film की कमाएं में कोई दाफा नहीं हुआ फिर विग्देश में तो यह film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई film को release है अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में बात करते हैं I Want To Talk release के पहले दिन 25 लाग रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 55 लाग रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 55 लाग रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाग रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाग रुपे की कमाई रही है वही अब I Want To Talk release हुए छटे दिन हो गए है याने पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड़ बासी लाक रुपे हो गए है 40 करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रदेशन के बाउज़िट इंडस्टी के इंसाइट सुप्रो को उमीद है कि यह फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकल रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा दश्यक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी तर्फ से टीटी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बात weekend तर्दी इस film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विग्देस में तो यह film कीट खिरकी पर collection नहीं कमा पाई film को release अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोड की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में बात करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk release में 6 दिन हो गए है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आक्रे आ गये है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिन ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड बासी लाक रुपे हो गए है चालिस करोड के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडस्टी के इंसाइट सुट्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बात अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकल रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो के लाइक और चानल के सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में अधिशक बच्चन की film I Want To Talk के छटे दिन की कलेशन के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अधिशक बच्चन की लेटर फ्रीलिफ फ्लिम I Want To Talk बॉक्स अफिस पर पूरी तरस से टीटी हुई नजर आ रही है कीटिक से पॉजिटीव रियू मिलने के बावजुद भी फ्लिम सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामियाद लग रही है I Want To Talk का बॉक्स अफिस पर बुरा हाल है वैसे इस फ्लिम की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद वीकेंट पर इस फ्लिम की कमाई में कोई दासा नहीं हुआ फिर विड़ेस में तो योग फ्लिम की खिर्की पर कलेक्शन नहीं कमा पाई फिलिम को रिलिस अब 6 दिन हो चुके है और इस फिलिम ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है फिलिम के अब तक के कलेक्शन के बारे में भाद करते हैं I Want To Talk रिलिस के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस फिल्म में 55 लाग रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस फिल्म में 57 लाग रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस फिल्म में 17 लाग रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस फिल्म में 20 लाग रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk रिलिफ हुए 6 दिन हो गए है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के 6 दिन ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी की साथ I want to talk के 6 दिन की कुल कमाई एक करोड़ 20 लाक रुपे हो गए है 40 करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रदेशन के बाउज़िट इंड़स्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाटफर्म पर आने के बाद अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिव करने और ज्यादा प्रोमोशन न करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिटर रिलिव ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा दशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी दस से टीक्ती हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend पर दिस film की कमाएं में कोई इजाफा नहीं हुआ फिर विद्धस में तो यह film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई film को release है अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में बात करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 55 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 55 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk release हुए छटे दिन हो गए है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक आई वांटू टॉक में रिलिफ के छक्ते दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ आई वांटू टॉक के छक्ते दिन की कुल कमाई एक करोड बासी लाक रुपे हो गए है चालिस करोड के बजट में बने आई वांटू टॉक बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडस्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाटफर्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकल रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद streaming को ज़्यादा दश्यक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो के लाइक और चानल के subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I Want To Talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I Want To Talk बॉक्स अफिस पर पूरी तरस से टीटी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रहशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I Want To Talk का बॉक्स अफिस पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend तर दी इस film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विग्देश में तो यह film की खिर्की पर collection नहीं कमा पाई film को release अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोड की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में भाद करते हैं I Want To Talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस फिल्म में 55 लाक रुपे की कमाई की थी और पाच्वे दिन इस फिल्म में 20 लाक रुपे की कमाई रही है बहिए अब I Want To Talk release के ज़ते दिन हो गए है याने पहले बुद्वार की कमाई की शुरुआजी आक्रे आ गए है सेनमिक और अलि टेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाग रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई 1 करोड 22 लाग रुपे हो गए है 40 करोड के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडेस्टी के इंसाइट सुट्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाटफर्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकल रिलिस ही किया जाना था ऐसे में feeling platform पर available होने के बाद feeling को ज्यादा दशक मिलने की उमीद है और इसे ज्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अधिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अधिशक बच्चन की latest release film I want to talk box office पर पूरी तरस से टीटी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend पर दी इस film की कमाएं में कोई दाफा नहीं हुआ फिर विग्देस में तो यह film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई film को release अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में भाद करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 55 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 57 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk release वे 6 दिन हो गये है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी की साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड़ बासी लाक रुपे हो गए है 40 करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रदेशन के बाउज़िट इंड़स्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिटल रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो के लाइक और चानल के subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशेक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशेक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी तर्फ से टेक्टी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive review मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बात weekend तर्दी film की कमाई में कोई जासा नहीं हुआ फिर विग्देश में तो यग film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई film को release हुए अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोड की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में भात करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 23 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस फिलिम में 17 लाक लुपे की कमाई की और पाच्वे दिन इस फिलिम में 20 लाक लुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk रिलिफ हुए छते दिन हो गये है याने पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आक्रे आ गये है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छते दिन इने पहले बुद्वार को 12 लाक लुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छते दिन की कुल कमाई 1 करोड 22 लाक लुपे हो गये है 40 करोड के बजट में बनी I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडस्टी के इंसाइट सुट्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाटफर्म पर आने के बात अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकल रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो के लाइक और चानल के सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी तरस से पीटी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में दशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे इस film की शूरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend पर भी इस film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विद्धस में तो यह film की खिर्की पर collection नहीं कमा पाई फिल्म को release है अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है फिल्म के अब तक के collection के बारे में भाद करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 55 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 57 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk release हुए 6 दिन हो गये है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड़ बासी लाक रुपे हो गए है 40 करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउजट इंडेस्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि यह फिलिम स्टीमिंग प्लाटफर्म पर आने के बात अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकर रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज्यादा दशक मिलने की उमीद है और इसे ज्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी दस से पिक्ती हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बात weekend पर दिस film की कमाएं में कोई इजाफा नहीं हुआ फिर विद्धस में तो यह film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई film को release है अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में बात करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 55 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 55 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk release हुए छटे दिन हो गए है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छक्ते दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छक्ते दिन की कुल कमाई एक करोड बासी लाक रुपे हो गए है 40 करोड के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर फ्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रदेशन के बाउजिट इंडस्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकल रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा दश्यक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो के लाइक और चानल के subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I Want To Talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I Want To Talk बॉक्स अफिस पर पूरी तरस से टीटी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रहशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I Want To Talk का बॉक्स अफिस पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बात विकेंट तर दिस film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विग्देस में तो यह film की खिरकी पर कलेक्शन नहीं कमा पाई इस film को रिलिस में अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोड की भी कमाई नहीं कर पाई है फिलिम के अब तक के कलेक्शन के बारे में भात करते हैं I want to talk रिलिस के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 23 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और प कमाई के शुरुआदी आकरे आ गये हैं. सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपर्ट के मुताबिक, I WANT TO TALK में रिलिफ के छटे दिने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है. इसी के साथ I WANT TO TALK के छटे दिन की कुल कमाई 1 करोड 20 लाक रुपे हो गये हैं. चालिस करोर के बजट में बनी I Want To Talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है। वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडस्टी के इंसाइट सुट्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाटफर्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी। फिलिम की चोटए स्केल पर रिलीज करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को this confirming प्लाटफर्म पर आवेलेबल होने के बाद फिलिम को ज्यादा दशक मिलने की उमेद है और इसे ज्यादा पॉसिटिव रिस्पॉंस भी मिलेगा। अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का स्बस्क्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशेक बच्चन की फ्लीम I Want To Talk के छटे दिन की कलिशन के बारे में जाने के आज के वीडियो में अभिशेक बच्चन की लेटर फिलिफ फिलिम आई वांटो टॉक बॉक्स अफिस पर पूरी तर्फ से टेक्टी हुई नदर आ रही है कीटिक से पॉजिटिव रियू मिलने के बावजुद भी फिलिम सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामियार लग रही है आई वांटो टॉक का बॉक्स अफिस पर बुरा हाल है वैसे इस फिलिम की शुरुआदे कासी खराब हो थी इसके बाद विकेंट तरदी इस फिलिम की कमाई में कोई ज़ासा नहीं हुआ फिर विगदेज ने तो यह फिलिम की खिर्की पर कलेक्शन नहीं कमा पाई इस फिल्म को release है अब 6 दिन हो चुके है और इस फिल्म ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है फिल्म के अब तक के collection के बारे में भात करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाग रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस फिल्म में 55 लाग रुपे की कमाई की थी तिसे दिन एक फिलिम में चेपन लाख रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस फिलिम में सचा लाख रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस फिलिम में बिस लाख रुपे की कमाई रही है वही अब I Want To Talk रिलिफ हुए छटे दिन हो गए है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी की साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड़ बासी लाक रुपे हो गए है चालिस करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रदेशन के बाउज़िट इंड़स्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि यह फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकल रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी तर्स से टेक्टी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बात weekend पर भी इस film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विद्धस में तो यह film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई इस film को release अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है इस film के अब तक के collection के बारे में बात करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk release वे 6 दिन हो गये है याने पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिन ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड बासी लाक रुपे हो गए है चालिस करोड के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडस्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बात अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिज करने और ज्यादा प्रोमोशन न करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकर रिलिज ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद streaming को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो के लाइक और चानल के सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी तरस से पिक्ती हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में दशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend पर भी इस film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विद्धस में तो यह film की खिर्की पर collection नहीं कमा पाई film को release है अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में भाद करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 55 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 57 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk release हुए 6 दिन हो गये है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड़ बासी लाक रुपे हो गए है 40 करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउज़िट इंडस्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि यह फिलिम स्टीमिंग प्लाटफर्म पर आने के बात अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकर रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज्यादा दशक मिलने की उमीद है और इसे ज्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी तस से टीक्ती हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामियाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बाद weekend पर दिस film की कमाएं में कोई दाफा नहीं हुआ फिर विग्देश में तो यह film की खिर्की पर collection नहीं कमा पाई film को release है अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में बात करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाग रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 55 लाग रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इक film में 55 लाग रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाग रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाग रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk release हुए छटे दिन हो गये है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छक्ते दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छक्ते दिन की कुल कमाई एक करोड़ बासी लाक रुपे हो गए है 40 करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर फ्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रदेशन के बाउज़िट इंडस्टी के इंसाइट सुप्रो को उमीद है कि यह फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिस करने और ज्यादा प्रोमोशन ना करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिकर रिलिस ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा दश्यक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो के लाइक और चानल के subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I Want To Talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I Want To Talk बॉक्स अफिस पर पूरी तरस से टीटी हुई नजर आ रही है कीटिक से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रहशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I Want To Talk का बॉक्स अफिस पर बुरा हाल है वैसे इस film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बात weekend तरदी इस film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर weekdays में तो यह film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई इस film को release अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोड की भी कमाई नहीं कर पाई है इस film के अब तक के collection के बारे में बात करते हैं I Want To Talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I Want To Talk release में 6 दिन हो गये है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आक्रे आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड बासी लाक रुपे हो गए है चालिस करोड के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउजिट इंडेस्टी के इंसाइट सुट्रों को उमीद है कि इस फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद आच्छा परफरमस करेंगी प्रोप्मोशन ना करने से लग रा है कि इस फिलिम को डिटिकल रिलिज ही किया जाना था ऐसे में फिलिमंग प्लाफ़र्म पर ऐवलेबल होने के बाद फिलिम को ज़्यादा दाशक मिलने की ओमीद है और इससे ज़्यादा पॉजिटिव रिस्पाइज भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में अधिशिक बच्चन की फ्लिम I Want To Talk के छटे दिन की कलिशन के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अधिशिक बच्चन की लेटर फ्लिम I Want To Talk का बॉक्स अफिस पर बुरा हाल है वैसे फ्लिम की शुरुआदे काफी खराब हुए थी और इसके बात वीकेंड पर भी इस फ्लिम की कमाये में कोई हिजासा नहीं हुआ फिर वीडियो में तो यह फ्लिम की खिरकी पर कलेक्शन नहीं कमा पाई फ्लिम को रिलिस अब छे दिन हो चुके है और इस फ्लिम ने दो करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है फ्लिम के अब तक के कलेक्शन के बारे में बात करते हैं आई वन्टो टाक रिलिस के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस फिलिम में 55 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस फिलिम में 57 लाक रुपे की कमाई की और पाच्वे दिन इस फिलिम में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk रिलिफ हुए 6 दिन हो गए है यानि पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के 6 दिन ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी की साथ I want to talk के छक्ते दिन की कुल कमाई एक करोड बासी लाक रुपे हो गए है 40 करोड के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर स्लाफ हो चुकी है वही फिलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रोडेशन के बाउज़िट इंडस्टी के इंसाइट सुट्रों को उमीद है कि यह फिलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बाद अच्छा परफरमस करेंगी फिलिम की छोटे स्केल पर रिलिव करने और ज्यादा प्रोमोशन न करने से लग रहा है कि इस फिलिम को डिजिटर रिलिव ही किया जाना था ऐसे में streaming platform पर available होने के बाद feeling को ज़्यादा देशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा positive response भी मिलेगा अच्छा लगात वीडियो का लाइक और चानल का subscribe ज़रूर करें आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की film I want to talk के छटे दिन की collection के बारे में जानेंगे आज के वीडियो में अभिशक बच्चन की latest film I want to talk box office पर पूरी तर्फ से टीक्ती हुई नजर आ रही है कीटिक्स से positive view मिलने के बावजुद भी film सिनेमा घर में रशक खेचने में नाकामयाद लग रही है I want to talk का box office पर बुरा हाल है वैसे film की शुरुआदी काफी खराब हुई थी और इसके बात weekend पर भी film की कमाएं में कोई इजासा नहीं हुआ फिर विद्धस में तो यह film की खिरकी पर collection नहीं कमा पाई film को release अब 6 दिन हो चुके है और इस film ने 2 करोर की भी कमाई नहीं कर पाई है film के अब तक के collection के बारे में बात करते हैं I want to talk release के पहले दिन 25 लाक रुपे की कमाई की थी दूसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी तिसरे दिन इस film में 25 लाक रुपे की कमाई की थी वही चवते दिन इस film में 17 लाक रुपे की कमाई की और पाचवे दिन इस film में 20 लाक रुपे की कमाई रही है वही अब I want to talk release वे 6 दिन हो गये है याने पहले बुद्वार की कमाई की शुरुवादी आकड़े आ गए है सेनमिक और अलिटेटर्स के रिपोर्ट के मुताबिक I want to talk में रिलिफ के छटे दिने ने पहले बुद्वार को 12 लाक रुपे की कमाई की है इसी के साथ I want to talk के छटे दिन की कुल कमाई एक करोड़ बासी लाक रुपे हो गए है चालिस करोड़ के बजट में बने I want to talk बॉक्स अफिस पर फ्लाफ हो चुकी है वही चुलिम के बॉक्स अफिस पर ख़ड़ा प्रजेशन के बाउजिट इंड़स्टी के इंसाइट सुत्रों को उमीद है कि यह चुलिम स्टीमिंग प्लाफ़र्म पर आने के बात अच्छा परफरमस करेंगी चुलिम की छोटे स्केल पर रिलिज करने और ज्यादा प्रमोशन न करने से लग रहा है कि इस चुलिम को डिजिकल रिलीज ही किया जाना था ऐसे में स्टिमिंग प्लाड़फर्म पर एवेलेबल होने के बाद सिलिंग को ज़्यादा दशक मिलने की उमीद है और इसे ज़्यादा पॉजिटिव रिस्पॉंस भी मिलेगा